नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर सिंह आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, Geography की अपनी पिछली क्लास में हम लोगों ने जो भारत की महत्वपूर्ण नदियां या भारत का महत्वपूर्ण जो अपवाह तंत्र है उस पर संपूर्ण अध्ययन किया। बहुत अच्छे तरीके से प्रत्येक नदी को हम लोगों ने पढ़ा। दोस्तों, उसमें चाहे हिमालय से निकलने वाली नदियां हों, चाहे प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हों जो अरब सागर में गिरती हैं, या जो बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली वाली नदियां, उन पर हम लोगों ने एक एक नदी को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा। पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था कि हम लोग आज के सेशन में प्रैक्टिस सेट करेंगे। तो आप लोग दोस्तों आशा करता हूँ बहुत अच्छी तैयारी के साथ आए होंगे। आप लोग दोस्तों जो ये प्रश्न हैं उनको हल करके जो अपने जो आप, आपका स्कोर कार्ड हो वह हमें कमेंट कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न है। पहला प्रश्न दोस्तों हमारा है, हिमालय पार की नदियां हैं। दोस्तों हिमालय पार की नदियां कौन कौन सी हैं, इसमें ऑप्शन देखिए और अपना आंसर बताइए कौन सा आंसर सही होगा। तो दोस्तों इसमें जो हमारा आंसर सही होगा वो आंसर सही होगा बी नंबर, ब्रह्मपुत्र, सिंधु और सतलज। ये तीनों नदियां दोस्तों हिमालय के उत्तर से निकलती हैं। जो मानसरोवर झील है हमारी तिब्बत में, उसी के आसपास से तीनों नदियां निकलती हैं, चाहे वो ब्रह्मपुत्र हो, चाहे सिंधु हो, चाहे सतलज हो। तो दोस्तों ये हिमालय पार की नदियां हैं। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से नदियों की लंबाई का सही अवरोही क्रम कौन सा है? तो दोस्तों अवरोही क्रम मतलब घटते हुआ क्रम, जो सबसे पहले जो बड़ी संख्या उसके बाद छोटी संख्या। तो दोस्तों इसमें पूछ रहा है कि नदियों की लंबाई का सही अवरोही क्रम कौन सा है। तो सबसे लंबी नदी, उसके बाद उससे छोटी, उससे छोटी, वो क्रम पूछ रहा है। तो आप लोग बताइए इसमें कौन सा आंसर सही होगा। दोस्तों इसमें आंसर जो हमारा सही होगा वह सही होगा ए नंबर। सबसे लंबी दोस्तों आपको पता होगा सबसे लंबी नदी है ब्रह्मपुत्र, उसके बाद दोस्तों गंगा, तीसरे नंबर की दक्षिण भारत की जो नदी है गोदावरी नदी, और चौथी दोस्तों नर्मदा नदी। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिए अगला प्रश्न हमारा है, भारत की बृहत्तम नदी कौन सी है? तो दोस्तों पूछ रहा है कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है। तो दोस्तों ये तो आपको पता ही होगा, जो गंगा नदी है वह हमारे भारत की सबसे लंबी नदी है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न है, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों यह भी आपको पता होगा, बहुत अच्छे तरीके से हम लोगों ने पढ़ा था गंगा नदी को को किस देश में क्या कहा जाता है या कहाँ पर क्या कहा जाता है, तो हम लोगों को बहुत अच्छे तरीके से पता था। तो इसमें जो आंसर सही होगा वह सही होगा ए नंबर, गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों है, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों ये जो गंगा ब्रह्मपुत्र की ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा है इसे हम लोग मेघना के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिए अगला प्रश्न, भारत की सबसे अधिक नौगम्य दो नदियाँ हैं। तो दोस्तों कौन सी दो नदियाँ जिसमें नौ परिवहन सर्वाधिक होता है? तो दोस्तों इसमें जो ऑप्शन सही होगा हमारे, हमारा सही होगा वह बी नंबर, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नदियों में से भारत में किस पर सबसे लंबा सड़क सेतु है? तो दोस्तों किन नदियों, किस नदियों में सबसे भारत के, भारत में सबसे लंबा सड़क पुल जो है किस नदी पर है? तो उसमें ऑप्शन जो सही होगा हमारा वो सही होगा डी नंबर, गंगा नदी पर। आगे दोस्तों देखिए अगला प्रश्न हमारा है, सुंदरवन डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो दोस्तों सुंदरवन डेल्टा आपको पता होगा, जो option number C Ganga Brahmaputra नदी, इनका जो, इनके द्वारा जो निर्मित डेल्टा है उसे सुंदरवन डेल्टा बोला जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों है, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थल क्रमशः स्थित है। तो दोस्तों गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम कहाँ से होता है? तो गंगा नदी आपको पता होगा कहाँ से उद्गम होता है, उत्तराखंड से। और तिब्बत नदी का जो ब्रह्मपुत्र नदी है उसका उद्गम होता है तिब्बत में। ऑप्शन नंबर जो इसमें डी है वह सही हो जाएगा, उत्तराखंड तथा तिब्बत में। आगे बढ़िए दोस्तों, अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम भारत में नहीं है? तो दोस्तों कौन सी नदी का जो उद्गम है भारत में नहीं है? तो ऑप्शन नंबर जो सी है इसमें सही हो जाएगा, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम जो है वह भारत में नहीं है। आगे दोस्तों देखिएगा अगला प्रश्न हमारा है, तिब्बत में बहने वाली नदी सांगपो निम्नलिखित में से किससे होकर भारत में प्रवेश करती है? तो दोस्तों तिब्बत में बहने वाली सांगपो नदी जो भारत में ब्रह्मपुत्र नदी कही जाती है, किससे होकर भारत में प्रवेश करती है? तो आपको पता होगा जो अरुणाचल प्रदेश है उसी से ये नदी भारत में प्रवेश करती है। आगे दोस्तों देखिए, सिंधु नदी की लंबाई उतनी है जितनी की ब्रह्मपुत्र की, यह लंबाई कितनी है? तो दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई कितनी है मैंने आपको बताया था, यह इसकी लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर। ऑप्शन नंबर बी जो है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिए अगला प्रश्न हमारा है, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? तो दोस्तों मानसरोवर झील के पास कौन सी नदियों का उद्गम स्रोत स्थित है मैंने आपको बताया, चाहे वो सिंधु हो आपकी, चाहे ब्रह्मपुत्र नदी हो, चाहे सतलुज नदी हो, इनका जो उद्गम है वो मानसरोवर झील के पास से ही होता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो सही होगा वह डी नंबर सही होगा, इनमें से सभी। आगे दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे लंबा सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली किस का निर्माण करने वाली नदी है? तो दोस्तों आपको पता होगा माजुली का निर्माण किस नदी के द्वारा किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही हो जाए हो जाएगा ब्रह्मपुत्र नदी। जो माजुली द्वीप है वो असम में ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा ही निर्मित होता है। मैंने आपको बताया था जो असम है उसी उसी में जो हमारी ब्रह्मपुत्र नदी उसकी लंबाई जो है, चौड़ाई उसकी सर्वाधिक वहीं पर है। तो वहीं पर दोस्तों अनेक द्वीप बनते हैं जिसमें माजुली द्वीप हमारा सबसे बड़ा है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इसमें, इसमें जो ऑप्शन नंबर डी है वह सही हो जाएगा, माजुली द्वीप ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा निर्मित होता है। आगे दोस्तों बढ़िए अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? तो दोस्तों कौन सी नदी इसमें है जो दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? तो इसमें ऑप्शन नंबर जो हमारा सही होगा वह सही होगा D number, option number D Betwa नदी। बेतवा नदी जो है वह दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है। अगला दोस्तों प्रश्न है हमारा, निम्न में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो दोस्तों आपको पता होगा बिहार का शोक कौन सी नदी कही जाती है? कोसी नदी। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिए अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से कौन सी नदी हिमालय के परे की नदी है? मतलब हिमालय के उत्तर से निकलती है या हिमालय के आपके कह सकते हैं हिमालय के परे मतलब हिमालय के उत्तर से निकलती है। इसमें ऑप्शन नंबर जो हमारा सही होगा कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर सी सतलज नदी। आपको पता है जो सतलज नदी है वह मानसरोवर झील के आसपास से ही इसका उद्गम होता है। आगे दोस्तों देखिए, निम्नलिखित नदियों में कौन सी एक विनाशक नदी है? कौन सी एक विनाशक नदी है? तो दोस्तों इसमें जो विनाशक नदी है वो कौन सी है? तो आपको पता होगा जो कोसी नदी है इसे विनाशक नदी या बिहार का इसे शोक कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही हो जाएगा। इसमें बिहार का शोक कोसी नदी को बोला जाता है। आगे दोस्तों देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? तो आपको बताया था बंगाल का शोक कौन सी नदी कहलाती है। इसमें ऑप्शन नंबर जो डी है हमारा सही हो जाएगा, दामोदर नदी। दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। बंगाल का शोक दामोदर नदी, बिहार का शोक कोसी नदी। यह चीज़ आप लोग ध्यान रखें। आगे दोस्तों देखिए, वे दो प्रमुख नदियाँ कौन सी है जो अमरकंटक पठा, पठार से निकलती हैं परंतु वे अलग अलग दिशाओं में बहती हैं। तो दोस्तों कौन सी नदी है जो अमरकंटक पठार से निकलती हैं और अलग अलग दिशा में बहती हैं? तो इसमें ऑप्शन देखिएगा कौन सा सही होगा। इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा सी नंबर, नर्मदा और सोन। ये दोस्तों अमरकंटक पठार से निकलती हैं परंतु अलग अलग दिशा में बहती हैं। ये कौन सी नदी? नर्मदा और सोन। आगे दोस्तों देखिएगा, आगे अगला प्रश्न हमारा है, एक मिनट दोस्तों, ये नर्मदा और सोन हो गया हमारा। अगले अगले क्रम पर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, तवा किसकी सहायक नदी है? दोस्तों जो तवा नदी है यह किसकी सहायक नदी है? नर्मदा की। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा। तवा जो है वह सहायक नदी है नर्मदा की। इसमें ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रारंभ में अरुण नदी के नाम से जानी जाती है? तो दोस्तों प्रारंभ में कौन सी नदी अरुण नदी के नाम से जानी जाती है? कोसी नदी। ऑप्शन नंबर जो बी है हमारा वह सही हो जाएगा। कोसी नदी को प्रारंभ में अरुण के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसमें सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? दोस्तों उड़ीसा का शोक किस नदी को कहा जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बताइए आप लोग। उड़ीसा को जो उड़ीसा है उसका शोक कौन सी नदी को बोला जाता है? तो ऑप्शन नंबर जो हमारा ए है वह सही हो जाएगा। इसमें जो महानदी है हमारी उसे उड़ीसा का शोक कहा जाता है। महानदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है। इससे पहले जो प्रश्न था हमारा बंगाल का शोक, आपको बताया बंगाल का शोक जो हमारी नदी थी महानदी, कहाँ गए दोस्तों ये जो हमारा उड़ीसा का शोक तो आपको बता चुका, जो उड़ीसा का शोक है उसे उड़ीसा का शोक महानदी को बोला जाता है। बिहार का शोक दोस्तों कोसी नदी को बोला जाता है। इसके ऊपर दोस्तों जो प्रश्न था बंगाल का शोक दोस्तों, तो, तो देखिए बंगाल का शोक हमारी दामोदर नदी, जो बिहार का शोक है वो कोसी नदी है, बंगाल का शोक दामोदर नदी। आगे दोस्तों देखिएगा ये दोस्तों उड़ीसा का शोक महानदी, तो इनको आप लोग ध्यान रखना। आगे दोस्तों देखिएगा अगला, अगला प्रश्न हमारा है इंदौर के समीप स्थित जनापा पहाड़ी स्रोत है। तो दोस्तों जनापा पहाड़ी से किस नदी का उद्गम होता है? तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा बी नंबर चंबल नदी। चंबल नदी का जो उद्गम है वह जनापा पहाड़ी से होता है। आगे दोस्तों देखिएगा अगला प्रश्न हमारा है भारत की लवण नदी के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है? तो दोस्तों भारत की लवण नदी के नाम से कौन सी जानी जाती है? आपको पता होगा लूनी नदी। जो दोस्तों जो ये लूनी नदी है इसका जो इसका दोस्तों मुहाना कह सकते हैं या इसका जो विलय है वह हो, हो जाता है हमारे कच्छ के रन में। तो दोस्तों इस जो यह नदी है यह लवण नदी के नाम से भी जानी जाती है। अगला दोस्तों प्रश्न है कौन सी नदी भेड़ाघाट के समीप कपिल धारा जलप्रपात के नाम से जानी जाती है? दोस्तों कपिल धारा जलप्रपात का निर्माण करती है। तो दोस्तों जो नर्मदा नदी है यह दोस्तों कपिल धारा जलप्रपात का निर्माण करती है। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर ए होगा वो हमारा सही होगा। दोस्तों जो ये कपिल धारा जलप्रपात है इसी का दूसरा नाम है धुआंधार जलप्रपात। कपिल धारा जो जलप्रपात है इसी का नाम दोस्तों धुआंधार जलप्रपात है। और क्या निर्माण कहाँ होता है? मध्य प्रदेश के दोस्तों जो जबलपुर है मध्य प्रदेश का, वहीं पर नर्मदा नदी भेड़ा घाट के समीप कपिल धारा जलप्रपात या धुआंधार जलप्रपात का निर्माण करती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी नदी ज्वारनद मुख का निर्माण करती है? तो दोस्तों इसमें कौन सी नदी है जो ज्वारनद मुख या एस्चुरी का निर्माण करती है? तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा वह सही होगा सी नंबर नर्मदा नदी। आपको बताया था जो हमारी अरब सागर में गिरने वाली नदियां हैं वह सभी जो नदियां हैं वह ज्वारनद मुख या एस्चुरी का निर्माण करती हैं। बाकी दोस्तों जो बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली अधिकांश नदियाँ वह दोस्तों डेल्टा का निर्माण करती हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा प्रायद्वीपीय भारत की निम्न नदियों में से प्रायद्वीपीय भारत की निम्न नदियों में से कौन शेष तीन से विशिष्ट रूप से भिन्न है? तो दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत की जो ये ऑप्शन दी गई इसमें कौन सी नदी जो है वह शेष से भिन्न है? तो इसमें ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर ए, नर्मदा नदी। ये नर्मदा ये तीनों से भिन्न कैसी हुई? तो दोस्तों जो नर्मदा नदी है यह अरब सागर में प्रवाहित होती है, यह मुहाना बनाती है। बाकी कावेरी, कृष्णा और गोदावरी ये दोस्तों बंगाल की खाड़ी में खाड़ी में गिरने वाली नदियां हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती है? तो दोस्तों इसमें से कौन सी नदी है वह एस्चुरी का निर्माण नहीं करती है? तो इसमें ऑप्शन नंबर जो डी है हमारा सही हो जाएगा। महानदी जो है वह एस्चुरी का निर्माण नहीं करती। बाकी नर्मदा, ताप्ती और मांडवी नदियाँ ये अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ हैं और एस्चुरी या जो ज्वारनद मुख है इसका निर्माण करती हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत की निम्न नदियों में कौन सी डेल्टा नहीं बनाती है? तो दोस्तों कौन सी नदी जो है वह डेल्टा का निर्माण नहीं करती है? तो इसमें आपको पता ही होगा जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा डी नंबर, ताप्ती नदी। ताप्ती नदी नदी जो है वह डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। आगे दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न हमारा है, क्षिप्रा नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो दोस्तों क्षिप्रा जो नदी है वह चंबल की सहायक नदी है। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो हमारा बी है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमरकंटक के पठार से नहीं निकलती है? तो दोस्तों अमरकंटक के पठार से कौन सी नदी नहीं निकलती है? इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सही होगा वह सही होगा ए नंबर, गोदावरी नदी। जो गोदावरी नदी है दोस्तों यह अमरकंटक के पठार से नहीं निकलती है। जो गोदावरी नदी है आपको पता होगा प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है या सबसे बड़ी नदी है। इसकी लंबाई कितनी है दोस्तों? चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। इसकी लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। और इसका जो उद्गम है वह कहाँ से होता है? त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी से, जो महाराष्ट्र में स्थित है, उससे ही इसका उद्गम होता है। आगे दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न हमारा है, महानदी, नर्मदा और सोन नदियाँ कहाँ से निकलती हैं? तो महानदी, नर्मदा और सोन नदियाँ आपको पता होगा इनका जो उद्गम है वह कहाँ से होता है? तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा डी नंबर, अमरकंटक पहाड़ी से। नर्मदा, महानदी और सोन नदियाँ अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती हैं। अगला दोस्तों प्रश्न है, निम्नलिखित नदी युग्मों में कौन ज्वार मुख का निर्माण करती है? तो दोस्तों आपको पता होगा जो हमारे अरब सागर में गिरने वाली नदियां हैं वह ज्वार मुख का निर्माण करती हैं। तो इसमें ऑप्शन हमारा सही होगा नर्मदा एवं तापी, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो दोस्तों नर्मदा और ताप्ती नदियां मैंने आपको पिछली क्लास में बताया है, जो नर्मदा और ताप्ती नदियां हैं वह भ्रंश घाटी से प्रवाहित होती है। तो ऑप्शन जो हमारा सही होगा वह बी नंबर सही होगा, ऑप्शन नंबर बी नर्मदा नदी। आगे बढ़िए दोस्तों, अगला जो प्रश्न हमारा है देखिए, निम्नलिखित में से किस नदी के मुहाने पर डेल्टा नहीं बनता है? तो दोस्तों इसमें से कौन सी नदी जो है उसके मुहाने पर डेल्टा नहीं बनेगा? तो ताप्ती नदी, ऑप्शन नंबर डी है तापी नदी, इसी के मुहाने पर डेल्टा का निर्माण नहीं होगा। आगे दोस्तों देखिए, दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? तो दोस्तों दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? तो इसमें ऑप्शन जो हमारा सही होगा वह सही होगा बी नंबर, नर्मदा नदी। नर्मदा नदी जो है वह पठारी प्रदेश को दो भागों में विभाजित करती है। अगला दोस्तों प्रश्न है, दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो मैंने आपको बताया था दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी नदी है। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों वृद्ध गंगा और बूढ़ी गंगा या दक्षिणी गंगा, इसे ये दोस्तों बोला जाता है गोदावरी नदी को। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा। गोदावरी नदी को दक्षिणी गंगा या वृद्ध गंगा या बूढ़ी गंगा के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों देखिए, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है। तो दोस्तों गोदावरी नदी का उद्गम स्थल आपको अभी अभी बता चुका, जो त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी या त्र्यंबक जो गांव है उसी से इसका उद्गम होता है। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न है, वैन गंगा तथा पैन गंगा किसकी सहायक नदियां हैं? तो दोस्तों जो वैन गंगा और पैन गंगा है वह गोदावरी की ही सहायक नदियां हैं। ऑप्शन नंबर जो ए है इसमें वह सही हो जाएगा। गोदावरी नदी की वैन गंगा और पैन गंगा या गोदावरी की सहायक नदियां हैं। अगला दोस्तों प्रश्न है, भारत की सबसे लंबी नदी जिसका उद्गम एवं मुहाना दोनों भारतीय क्षेत्र में स्थित है। तो दोस्तों भारत की सबसे लंबी नदी जिसका मुहाना या उद्गम दोनों भारतीय क्षेत्र में स्थित है, तो यह दोस्तों होगा हमारी जो गोदावरी नदी है इसी का मुहाना और इसका उद्गम जो है वह भारतीय क्षेत्र में ही होता है। इसमें ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा, गोदावरी नदी। आगे दोस्तों देखिएगा, कावेरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो कावेरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है मैंने आपको बताया है, जो हमारा अमरकंटक पहाड़ी है इसी से दोस्तों कावेरी नदी का उद्गम होता है। ऑप्शन नंबर जो डी है इसमें इसमें दोस्तों कावेरी नदी का उद्गम स्थल, तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर डी नहीं, इसमें जो ऑप्शन नंबर सी है वह सही होगा हमारा, जो ब्रह्मगिरी पहाड़ी है। कावेरी नदी का उद्गम की बात की जाए तो इसका जो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ब्रह्मगिरी पहाड़ी, इसी से कावेरी नदी का उद्गम होता है। दोस्तों जो कावेरी नदी है वह हमने बताया जो ये ब्रह्मगिरी पहाड़ी है इसी से उसका उद्गम होता है। ब्रह्मगिरी पहाड़ी कहाँ स्थित है? वह कर्नाटक में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है हमारा सही हो जाएगा, कावेरी नदी का उद्गम कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से होती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, कावेरी नदी गिरती है। तो दोस्तों पूछ रहा है कि कावेरी नदी कहाँ गिरती है, तो आपको पता होगा जो बंगाल की खाड़ी है इसी में कावेरी नदी गिरती है। ऑप्शन नंबर ए इसमें सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिए, पूछ रहा है कि कावेरी नदी जल विवाद मुख्यतः किन दो राज्यों के मध्य है? तो मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से बताया था, कावेरी नदी जो जल विवाद है वह कर्नाटक व तमिलनाडु राज्य के मध्य है। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो सही होगा कर्नाटक तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर डी इसमें सही हो जाएगा, कर्नाटक व तमिलनाडु। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी का नदी को उसकी पवित्रता के कारण दक्षिणी गंग दक्षिणी भारत की गंगा कहा जाता है? तो दोस्तों ये प्रश्न देखिए, बहुत ही अच्छा प्रश्न और बहुत ही ध्यान रखने योग्य प्रश्न है। इसमें जो कह रहा है कि इसकी पवित्रता के कारण किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा बोला जाता है, तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा डी नंबर, कावेरी नदी। इसका आप लोग विशेष कर इस प्रश्न को ध्यान रखें और इसको जो है इम्पोर्टेंट में टिक कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से किस नदी को उसकी पवित्रता के कारण दक्षिणी भारत की गंगा बोला जाता है? तो यह है कावेरी नदी। और दोस्तों आपसे अगर कह दे कि ये दक्षिणी भारत की गंगा है, आपसे पूछ दे कि दक्षिणी गंगा, ये दक्षिणी गंगा या वृद्ध गंगा या बूढ़ी गंगा, तो दोस्तों उसका ऑप्शन हमारा सही होगा गोदावरी नदी। इसमें जो अगर पूछ दे आपसे कि दक्षिणी गंगा या वृद्ध गंगा या बूढ़ी गंगा, तो इसमें ऑप्शन हमारा सही होगा गोदावरी नदी। लेकिन अगर दक्षिण भारत की गंगा पूछ दे तो कावेरी नदी इसमें ऑप्शन सही होगा। आगे दोस्तों देखिए, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल किसके समीप है? तो पूछ रहा है दोस्तों कृष्णा नदी जो है इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो इसमें ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? इसमें ऑप्शन हमारा सही होगा ए नंबर, जो कृष्णा नदी है इसका उद्गम महाबलेश्वर से होता है। ऑप्शन नंबर जो ए है इसमें सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न है, पंचगंगा तथा दूधगंगा किसकी सहायक नदियां हैं? तो दोस्तों पंचगंगा और दूधगंगा ये किसकी सहायक नदियां हैं? तो इसमें ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा, कृष्णा नदी। पंचगंगा तथा दूधगंगा कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं। आगे दोस्तों देखिए, इंडो ब्रह्मा है, तो इसमें पूछ रहा है कि इंडो ब्रह्मा क्या है? तो इसमें जो इंडो ब्रह्मा है वह एक पौराणिक नदी है। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, दामोदर नदी निकलती है, तो दोस्तों पूछ रहा है दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा बी नंबर, छोटा नागपुर के पठार से। दामोदर नदी जो है वह छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भूमिबंधित नदी है? तो पूछ रहा है कि भूमिबंधित मतलब दोस्तों जिसका उद्गम उद्गम जो है वह मैदानी क्षेत्र से होता है और उसका विलय भी मैदानी क्षेत्र में ही हो जाता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो सी है हमारा सही होगा, लूनी नदी। मैंने आपको बताया जो लूनी नदी है इसका दोस्तों जो अंत है या इसका मुहाना है वह कच्छ के रण में हो जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी वाह नदी है या भारत की सबसे बड़ी जो प्रवाहित नदी है वह कौन सी है? तो आपको पता होगा जो गंगा नदी है वह सबसे भारत की सबसे बड़ी प्रवाहित नदी है, सबसे बड़ी वाह नदी। ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व का बृहत्तम डेल्टा निम्नलिखित जैसे किस नदियों के द्वारा निर्मित होता है? तो दोस्तों आपको पता होगा जो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी का डेल्टा है, सुंदरबन डेल्टा, वह विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा। ऑप्शन नंबर जो ए है इसमें दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली नदियां हैं। तो दोस्तों आपको पता होगा पिछली जो पिछली क्लास हुई है हमारी, हम लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा कौन सी नदी कहाँ प्रवाहित होती है। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा, आपको पता है जो नर्मदा और ताप्ती या तापी नदी है ये दोस्तों पश्चिम की ओर या अरब सागर की ओर प्रवाहित होती है। इसमें ऑप्शन नंबर ए जो है वह सही हो जाएगा, नर्मदा और ताप्ती नदियाँ। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, मानस नदी किस नदी की उपनदी है? तो दोस्तों जो मानस नदी है यह ब्रह्मपुत्र नदी की उपनदी, ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन सी नदी भ्रषण भ्रंश द्रोणी से प्रवाहित होती है? तो दोस्तों आपको बताया था जो नर्मदा और ताप्ती नदियां हैं यह भ्रंश द्रोणी से प्रवाहित होती हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए है वह सही हो जाएगा, नर्मदा नदी। सोन और नर्मदा निकलती हैं, तो पूछ रहा है दोस्तों सोन और नर्मदा नदी कहाँ से निकलती हैं? तो आपको पता ही होगा जो नर्मदा और सोन नदियां हैं यह निकलती हैं अमरकंटक की पहाड़ी से। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा। अगला दोस्तों प्रश्न है, निम्न नदियों में से सबसे अधिक पथ परिवर्तित किसने किया है? तो दोस्तों पूछ रहा है कि सर्वाधिक पथ परिवर्तित करने वाली नदी कौन सी है? तो इसमें आपको पता होगा जो कोसी नदी है यह सर्वाधिक मार्ग जो है परिवर्तित करती है, इसीलिए इसे बिहार का शोक बोला जाता है। ऑप्शन नंबर जो सी है यह सही हो जाएगा, कोसी नदी। दोस्तों अगला प्रश्न है, हिमालय काटकर एवं बहाकर आने वाली, दोस्तों हिमालय काटकर एवं बहकर आने वाली नदियां हैं। तो पूछ रहा है कि हिमालय को पार करके करके आने वाली नदियां कौन कौन सी हैं? तो इसमें ऑप्शन आप लोग देखिए, आंसर बताइए इसमें कौन सा सही होगा। दोस्तों आपको पता होगा जो ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु नदियाँ, ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही होगा हमारा। जो ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु नदियाँ हैं यह हिमालय के पार से तिब्बत से निकलकर और यह प्रवाहित होते हुए हिमालय को काटकर भारत में ये एंट्री करती हैं। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा, ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु। आगे दोस्तों देखिए आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से वह नदी कौन सी है जो एक विभ्रंश घाटी से या रिफ्ट वैली से प्रवाहित होती है? दोस्तों इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वह सही होगा हमारा बी नंबर, नर्मदा नदी। नर्मदा और ताप्ती नदियाँ जो हैं या रिफ्ट वैली या विभ्रंश घाटी से प्रवाहित होती हैं। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा। आशा करता हूं दोस्तों आपको आपको यह प्रैक्टिस सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा। आप लोग दोस्तों जो हमारी पिछली क्लासें हुई हैं उनको एक बार अवश्य देख लें, उसके बाद ही यह प्रैक्टिस सेशन जो है उसको सॉल्व करें। पिछली क्लासों में हम लोगों ने जो नदियां हैं वो बहुत अच्छी तरीके से पढ़ी थी। तो दोस्तों जो प्रश्न है ये बहुत ही आपको पसंद आए होंगे। आप लोग जो अपना जो आपका स्कोर कार्ड हो कमेंट कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ दोस्तों। चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम लोग अपने अगली क्लास में, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।